हलो फ्रेंज, वेलकम टू रसोई, क्या आपने कभी ब्रेट कटिंग से पास्ता बनाया है, चले आज हम बनाते हैं एक पैन में तेल गरम करें और उसमें एक प्याज काटकर डाल ले प्याज को हलका सेखें और एक चमच कटी भी लेसून अट करें आधी कटी शिमला मच, एक ग्रेटेड गाजर, दो चमच स्वीट कॉर्ण मेरे पास दो उबले आलू भी थे जिनको मैं आट कर रहे हूँ, जिससे ग्रेवीर थेक हो जाएगी बट ये ओप्शनल है एक चमच हल्दी पाउडर, आधी चमच लाल मिर्च, नमक स्वाध अनुसार, एक छोटी चमच चिली सॉस, एक बड़ा चमच टोमेटो कैचप, एक छोटी चमच ओरेगेनो, थोड़ा सा दूद, अगर आपके पास ओरेगेनो नहीं है तो आप थोड़ी से अजवाइन भी पीस कर डाल सकते हैं, एक चमच पास्ता सॉस, अच्छी तरह से मिक्स करें, अब हम इसमें दूद आट करेंगे, मैंने एक ग्लास दूद लिया है, इन टोटल, जिसे मैं तीन बार थोड़े-थोड़े करके मिला रही हूँ, सो पूरी रेसिपी में मैंने 200 ml दूद यूज किया है, अब हम ग्रेवी को अच्छी तरह से बॉइल कर लेते हैं, एक बाउल को ग्रीस कर लें और उसमें हम ब्रेट कटिंग्स डाल देंगे, अब तैयार किये वे मिक्शर को अच्छी तरह से शिला दें, चीज एड करने के बाद आप अपनी इच्छा से टॉपिंग से और फिर हम इसे बेक करेंगे, माइक्रोवेब में 8 से 10 मिनिट फूल टेंप्रेचर पर और अगर ओटीजी है तो 15 मिनिट के लिए 180 डिग्री पर, आपको यह रेशिपी कैसी लगी जिरूर बताईएगा, थैंक्यू फो वचिंग रेशिए।